Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for Creative Studies. आज के इस सेशन में हम लोग देखेंगे BHDLA 135 के लिए unit 5 इकाई नंबर 5 को देखेंगे। इससे पहले 4 तक कंप्लीट कर चुके हैं, जो भी अभी तक कंप्लीट नहीं किए उसको कंप्लीट जरूर कर लें। इसका एक प्लेलिस्ट बना दिया गया BHDLA 135 के नेम से, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ सबसे ऊपर में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करने के साथ साथ आसानी तरीके से सारे के सारे क्लासेस कर सकते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसे आज 135 का जो है इकाई नंबर 5 को देखेंगे, जिसका नाम है संस्कृति विषय का बोधन और शब्दकोश का उपयोग। इसमें देखिए दो टॉपिक्स हैं, ठीक है। शब्दकोश का उपयोग, जिसमें शब्द ढूंढना, शब्दार्थ ढूंढना, शब्दकोश से अन्य सूचनाएं प्राप्त करना, ये है बातें। ओके, और भारत के त्यौहार, देखिए इसमें जो ना कुछ खास बातें नहीं समझाने, एक्सप्लेन करने योग्य कोई बात नहीं है। ओके, मैं आपको फिर भी एक्सप्लेन करूंगा, पहले ही बता दे रहा हूँ, आप सभी कोऑपरेट करेंगे। ये इसमें सिंपल सा लैंग्वेज है। जैसे भारत के त्यौहार में क्या होगा, जो भारत के तमाम त्यौहार हैं, जैसे कि आपका ये आपके जैसे हो कि त्यौहार कौन कौन से होते हैं, दुर्गा पूजा हो गया, आपके ईद हो गया, उसके बाद गुरुद्वारा के लिए जो, उसके बाद फिर महात्मा गांधी के जन्म 2 अक्टूबर को जो होता है वो गांधी जयंती हो गया, मतलब कि उसके स्वतंत्रता दिवस हो गया, गणतंत्रता दिवस हो गया। ये सब जो है ना त्यौहार के बारे में आपको 2 से 4 लाइन लिखनी है। ये भारत के त्यौहार हो गए, ठीक है। और सभी तमाम दुर्गा पूजा, दीपावली हो गया, छठ हो गया, तो ये सब जिन त्यौहार के रूप में होता है, तो इसके बारे में बताना है। क्लियर, ज़्यादा कुछ है नहीं, फिर भी मैं बताऊंगा। ओके, उसके बाद शब्द ढूंढना। शब्द ढूंढना क्या मतलब कि आपका जो ना उसका शब्द का वर्णों के जो है ना क्रम क्या कहता है, जैसे वर्णों के क्रम जो होती है, वर्णमाला के जो क्रम होती है वो आकारवाद आकारादि कहलाता है, ठीक है। आकारादि जैसे कि आकार प्लस आदि, इसी इसी तरह से जो है ना आपको समझाने के लिए बताया जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद जैसे जैसे शब्दार्थ ढूंढना, शब्दार्थ मतलब कि कैसे होता है, जैसे किसी शब्द का अर्थ क्या होता है, जैसे आप ही समझो, जैसे सूचना, ये सूचना यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है, ये शब्द हो गया। इस शब्द के जो ना ये शब्दार्थ, इसका अर्थ क्या होती है, इसको ढूंढना है। सूचना का अर्थ क्या होता है, जैसे आपको सूचित किया जाता है, आपको कुछ बताना हो, आपको ये कुछ समझाना हो कि ये होने वाला वो होने वाला, मतलब एक प्रकार का सूचना जो होती है, जो है नोटिफि-, नोटिफिकेशन दी जाती है, उसी को सूचना, उसका अर्थ होता है। इसी तरह शब्दार्थ का जो है ना शब्दार्थ ढूंढना हो गया, ठीक है। और शब्दकोश से अन्य सूचनाएं प्राप्त करना, जैसे शब्दकोश दिए हुए हैं शब्द सब, उसमें कुछ नए नए जो है ना सूचनाएं प्राप्त करना होती है, ये है। ये सिंपल लैंग्वेज में, ज़्यादा कुछ खास नहीं है, मैं जो है ना सिंपल लैंग्वेज में थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है, सभी को। ओके, मैं ऐसे जैसे मैंने अभी बताया ना जो जो तो वही ही है, क्लियर। तो फिर भी मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखें सबसे पहले 5.2 में क्या कहा जा रहा है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है इसका एम आएगा भारतीय त्योहारों के बारे में पाठ पढ़ेंगे, इसमें कुछ ये शब्द मतलब नहीं है। शब्द ढूंढना, देखिए अब ये सब जो लगेगा बच्चे बच्चों वाली हम लोग हरकतें कर रहे हैं, फिर भी आप लोग कोऑपरेट कीजिएगा, ओके। और देखिए इसमें क्या कहते हैं, फर्स्ट में वर्णमाला में वर्णों के इस क्रम को आकारादि क्रम कहते हैं, जैसे आकार प्लस आदि, और आकार का अर्थ होता है वर्ण, ओके, अन्य वर्णों को भी हम इकार, चकार, तकार आदि शब्दों से बना बता सकते हैं। जैसे कि आकार आदि हो गया, उसके बाद इकार आदि हो गया, चकार आदि हो गया, तकार आदि हो गया, कुछ भी हम लोग कर सकते हैं, इन शब्दों से हम लोग बता सकते हैं। शब्दकोश के सारे शब्द आकार आदि क्रम में दिए जाए दिए जाते हैं, अर्थात पहले आकार के शब्द, फिर आकार के शब्द, आकार आकार, ठीक है, फिर इकार के शब्द। अगर आपको गमला शब्द ढूंढना हो तो के शब्दों के और घ के शब्दों के बीच के देखिए, ठीक है, ये बातें कही जा रही है, अल्फ़ाबेट ऑर्डर भी कहते हैं। उसी तरह इसी तरह आकार में कई हजार शब्द आते हैं, जैसे यहाँ पे देखो, उसके बाद देखो आकार के हजारों शब्दों में से एक को कैसे ढूंढा जाए। आकार के भीतर शब्दों को ढूंढने के लिए शब्द के दूसरे वर्ण में आकारवादी आकारादि क्रम को देखना होगा। अगर दूसरा वर्ण समान हो तो तीसरा वर्ण देखना होगा। मतलब इसी तरह से आपको जो देखना होगा तीसरा वर्ण आकार से कितने हजारों वर्ड बन सकते हैं, लेकिन हम लोग कैसे ढूंढेंगे इसके बारे में कहा जा रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या दिया गया, वर्ण, दो वर्णों से कौन कौन से शब्द बने, जैसे कब, कम, कल, कल, आज, इस तरह से जो है दिया गया है दो वर्णों से। उसके बाद तीन वर्ण से समझ, समन, समय, समर, विद्यार्थी, ये हुआ आपका तीन वर्ण है। उसके चार प्रदर्शन, प्रदर्शन, प्रदर्शक, विद्यालय, ये सब जो है ना चार वर्ण हो गए। पांच वर्ण राजनीतिक, राजनीतिक, ठीक है, इसके बारे में कही गई है। उसके बाद फिर देखिए ये तीसरा में कहा जाता है अनुनासिक। अनुनासिक मतलब हम लोग जैसे चंद्र बिंदु भी बोलते हैं, ठीक है ना। और फिर अनुस्वार, उससे भी जो शब्द बनते हैं उसके बारे में कहा जा रहा है। ओके, जैसे यहाँ देखो इसमें ढूंढने के लिए कहा जा रहा है अंक, अनुस्वार और अनुसा-, अनुनासिक से। यहाँ अंक हो गया, उसके बाद कंकर हो गया, ये सब जो है संबंध हो गया, संबल हो गया, कंटक हो गया, उसके बाद अंग हो गया, कंपन हो गया, यहाँ कंपकपी हो गया। उसके बाद आपका ये हुआ आपका दो अनुनासिक और उसके अनुस्वार के बारे, अनुस्वार के बारे में जो बताया गया था उसके बारे में, ठीक है। तो उसके बाद यही कही जा रही है। उसके बाद जैसे मैंने पहले बताया था आपको जो है ढूंढने के लिए कहा जाएगा, उसका सवाल उठता है कि स्वर की मात्रा और आधे व्यंजनों को कैसे ढूंढा जाए। स्वर वर्ण और आधे व्यंजनों का मतलब कि संयुक्त जो होता है ना, संयुक्त, जैसे यहाँ पे आप देखो एग्जाम्पल के माध्यम से यहाँ दिया गया है, अ, क्या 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 अ, जो है आपको सवाल उठता है कि मात्राओं और आधे व्यंजनों, आधे व्यंजनों का जैसे संयुक्त को कैसे ढूंढेंगे। संयुक्त यहाँ की जैसे देखिए यहाँ स्तंभ जो है स्वतः संयोग, ये स्व और तो ये संयुक्त के रूप में हो गया, स्व और तो, ठीक है। संयुक्त स्तन, स्तर, स्तुति, स्तूप, ये सब जो है ना संयुक्त में रूप में आया है, ठीक है। तो ये कही जा रही है। उसके बाद तीन और अक्षर है जिनकी चर्चा करनी है, जैसे कि अक्षर, त्र, ज्ञ। ये अक्षर जो है क प्लस मूर्धन स से बनता है और त्र जो है त प्लस, त प्लस र से बनता है, उसके ज्ञ जो है ज प्लस ज्ञ से बनता है, ठीक है। उसके जैसे ऊपर संयुक्त वर्णों को ढूंढने के बारे में चर्चा की गई थी, इसमें भी उसी तरह से ये तीनों शब्दों से हम लोग को ढूंढना है। जैसे कि यहाँ पे अक्षर, त्र, ज्ञ से कौन कौन से शब्द हैं, जैसे यहाँ पे अक्ष हो गया, ज्ञात हो गया, सत्र हो गया, सत्रांग हो गया, क्षत्रिय हो गया, ज्ञ हो गया, ज्ञान हो गया, उसके बाद नक्षत्र हो गया, उसके बाद अक्षर हो गया, अक्षन हो गया, अक्षुण्ण, ठीक है, ये है आपका जो अक्षत्रज्ञ से। क्लियर? देखिए सिंपल है, आपको मैंने पहले भी बताया था, इस तरह से आपका शब्द ढूंढने के लिए जो है ना टॉपिक में हो गया। उसके शब्दार्थ ढूंढना, शब्दार्थ ढूंढना मतलब वही है अर्थ क्या होता है, ठीक है। शब्द को ढूंढने के बाद आप अर्थ को सुनना होगा, जानना पहचानना होगा क्या अर्थ होती है। जैसे किसी के शब्द है, सद्गुण का अर्थ क्या होता है, दहन का अर्थ क्या होता है, एकाकार का अर्थ क्या होता है, इसके बारे में कही गई है, ठीक है। इस पार्ट में जैसे यहाँ देखिए समावर्ती, ये जो स्त्रीलिंग है इसमें दे समावर्तन समाप्ति, ठीक है, इसी तरह से होना, उसके बाद जिसके अर्थों में शामिल होना होता है, समावर्ती मतलब इसमें शामिल होना होता है, ठीक इसी प्रकार से इसमें दिया गया है। ओके, तो अगर मैं इसको एक एक करके करना चाहूँगा अभी बोर हो जाओगे, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा लंबे समय भी लग जाएगा, जबकि सबसे ईजी ही है, कोई खास बात नहीं है। वैसे ये हमको नहीं लगता एग्जाम में आने वाली है। क्लियर, सीधी सी बात है। ओके, आपको थोड़ा सा हो सकता है कि आपके भारत में, भारत के त्यौहार में आ सकता है इस यूनिट से। ओके, उसको हम लोग देखना चाहेंगे अच्छे तरीके से। क्लियर, यहाँ तक की बात हो रही है। उसके बाद नेक्स्ट जो है आपका शब्दकोश से अन्य सूचनाएं प्राप्त करना। अन्य सूचनाएं कैसे प्राप्त करेंगे, जैसे कि कोई शब्द है, कोई शब्द में उसमें से कौन कौन से भाषा के हैं, जैसे कि उर्दू है, फारसी है, अरबी है, संस्कृत है, अंग्रेजी है, इन तमाम बातों को हम लोग किस तरह से सूचनाएं प्राप्त करेंगे। जैसे यहाँ पे दिया गया है कि उदाहरण के साथ देखिए, जैसे यहाँ पे फारसी, फा और से अरबी, संस्कृत से संस्कृत, मतलब ये भाषा के रूप में बताया गया है, ठीक है ना। उसके शब्दों का फुल, ये शब्दों का स्रोत, स्रोत किसका होता है, देखिए शब्द अगर बनेगा तो कौन कौन से शब्दों से बनेगा, ये स्रोत क्या क्या है, फारसी फारसी हो गया एक स्रोत हो गया, अरबी, संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी, बोलचाल, ये सब जो है ना शब्दों का स्रोत हो गया, यानी कौन सी लैंग्वेज में, कौन सी भाषा में इसमें प्रयुक्त किया गया है, ठीक है, प्रयोग किया गया है। उसके शब्द का लिंग, शब्द का लिंग जो होता है दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। ओके, पता ही होगा आपको, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। उसके शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई थी, जैसे यहाँ पे देखिए खिलाड़ी, खिलाड़ी संज्ञा ये पुल्लिंग है, है पुल्लिंग मतलब जो है मेल है वो। ओके, उसके कहते हिजे देखो खेल पर आरी, ये प्रत्यय हो गया, खेल करने वाला, खेलने वाला, खेल करने वाला या खेलने वाला, ठीक है। उसके बाद कुश्ती लड़ने या बनेठी खेलने या ऐसे ही और काम करने वाला, ठीक है, उसी तरह से कहा जा रहा है। ओके, और जो है ये आपको इस तरह से कहा बताया जा रहा है, एग्जाम्पल के माध्यम से आपको ये समझाया गया है, समझ रहे हैं आप लोग? हाँ ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। उच्चारण हो गया, यही भिन्न वर्तनी के रूप। ओके, तो इस प्रकार ये रही आपका जो आप देखिए भारत का वो, वो त्यौहार, इसमें भी कुछ खास नहीं है, आप सही तरीके से लिख सकते हो। जैसे भारतीय सभ्यता संस्कृति किस तरह से है, उसमें जो लगातार डेवलप्ड हो रही है, उसमें जाति, धर्म, संप्रदाय, समुदाय, ये सब जो है अपने हाथों में रही है। उसके संस्कृत की अभी तक कोई भी सर्वसम्मत परिभाषा नहीं बन पाई है। जो है अपना संस्कृति के जो है ना कोई भी इसका परिभाषा अगर आपको बोलोगे कि आप इस संस्कृति की जो है ना सही तरीके से परिभाषा बताओ, तो इसका अभी तक परिभाषा सटीक नहीं बना पाया है। ओके, अलग अलग विद्वानों, अलग अलग संस्कृति जो है साहित्यकारों का अलग अलग कथन है। उसके इसका कारण यह हो सकता है कि इसके संपूर्ण एवं व्यापक रूप से अवलोकन मनुष्य ने अभी तक नहीं किया है, ठीक है। उसके संस्कृति के अंतर्गत मानव द्वारा विकसित परंपराएं, रीति रिवाज, आचार विचार, साहित्य, धर्म, कला की सभी समावेश हो सकता है। जैसे सभी के संस्कृति अलग अलग होते हैं, जैसे आप समझ सकते हो, आप दिल्ली में रहते हो, दिल्ली का संस्कृति, दिल्ली का कल्चर जो है ना अलग होती है, हरियाणा का अलग टाइप का होता है। आप बिहार चले जाओ, बिहार का बहुत ही अलग होता है आपका कल्चर यहाँ पे, ठीक है। बिहारी हो गया, यूपी हो गया, ये सब चीज़ में यहाँ का सभी सभी जो ना भारत का कोई एक प्रकार का संस्कृति नहीं है, अलग अलग स्टेट का अलग अलग तरीके से कल्चर है। आप जैसे तमिल साइड में चले जाओ, तमिल साइड का बिल्कुल अलग है। आप बिहार में, दिल्ली में, यूपी में, उसके बाद गुजरात साइड में चले जाओ, महाराष्ट्र में चले जाओ, सबका कल्चर अलग अलग तरह से होते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर कहता है इस पार्ट में भारत के त्योहारों की चर्चा करेंगे। इस पार्ट में जो ना हम लोग भारत में जो त्यौहार होते हैं, दुर्गा पूजा, उसके बाद भारत भारतवासियों के लिए जो होती है, जैसे कि आपका देश के लिए पंद्रह अगस्त के जो है गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस, उसके बाद गांधी जयंती, तो ये सब जो है ना त्यौहार के रूप में हम लोग मनाते हैं। जैसे इसमें देखिए डिवाइड कर दिया गया सी शरद ऋतु के त्यौहार, प्रमुख त्यौहार। इसमें क्या होता है, जिसमें कि हमारा देश जो है कृषि प्रधान देश है, इसमें कृषि से संबंधित आपका जो एक त्यौहार होती है और कृषि से जीवन आधारित, इसलिए हमारे कई त्यौहार कृषि से जुड़े होते हैं। मतलब कि जो हम लोग कृषि करते हैं उससे रिलेटेड आपको जो है ना बहुत सारे ऐसे देखे होंगे किसान जो होते हैं वो खेत के लिए लगातार एक कोई ना कोई पर्व करते रहते हैं, त्यौहार मनाते रहते हैं, ठीक है। तो हम लोग कृषि प्रधान देश हैं, कृषि के त्यौहार मनाते हैं, कई त्यौहार इससे बना मनाते हैं, ठीक है। ये क्षेत्र पे डिपेंड करता है, ओके, जैसे मैंने पहले भी बताया। और उसके बाद नवरात्रि आते हैं, नवरात्रि भी इसी में कहते हैं, ठीक है। और दूसरी उसके बाद शरद ऋतु के त्यौहार दुर्गा पूजा भी शरद ऋतु में ही आते हैं, दीपावली भी चलते रहते हैं, दशहरा, नवरात्रि, विजयदशमी, ये सभी त्यौहार इसमें हम लोग उल्लास के रूप में मनाते हैं, ठीक है ना। तो ये बातें कही गई है, आप सही से अपने मन मतलब बना के लिख सकते हो ये, ओके। उसके बाद तीसरा में है दीपावली हमारे देश का दूसरा महत्वपूर्ण त्यौहार है। यह कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाई जाती है। आप इसमें आप, आप सब इसके बारे में समझ सकते हो, ठीक है। तो इसमें एक्सप्लेन करने की कोई बड़ी बात नहीं है, चाहो तो मैं बता सकता हूँ, ओके। लोग मानता कि अयोध्या के राजा श्री रामचंद्र इसी दिन के रावण पर विजय प्राप्त अयोध्या लौटे थे, तो इसमें ठीक है दीपावली हो गया। उसके बाद पूर्वी भारत में विशेषकर बंगाल प्रांत में इसे काली पूजा के नाम से भी मनाया जाता है। दीपावली को काली पूजा के नाम से हम लोग मनाते भी है। देखिए दीपावली में क्या होता है, दीपावली में जो है ना काली माता की पूजा की जाती है, ठीक है। तो ये बातें हैं। उसके बाद दक्षिण भारत में इन त्योहारों को साहित्य कथा की आसुरी शक्ति के विजय की याद में नरक चतुर्दशी के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद वास्तव में इन त्योहारों के पीछे यही भावना निहित है कि हमारे अंदर दुर्गुणों का नाश हो, हो एवं सद्गुणों का विकास हो। मतलब मकसद क्या होता है दीपावली जो मनाते हैं हम लोग, उसका मकसद क्या होता है, जो भी हम लोग का जो है न, गलत सोच यानी कि आपका दुर्गुण होता है, जो नष्टकारी होता है, उसको हम लोग दूर भगाते हैं, घर से दूर जाने के लिए कहते हैं। उसके बाद अच्छे कार्य, अच्छे देवता हमारे घर प्रवेश करे, इसके बारे में हम लोग मनोकामना करते हैं दीपावली में। ओके, तो उसके बाद ये रहा, यही सब है, ठीक है। उसके देखिए वसंत ऋतु के प्रमुख त्यौहार, जो वसंत ऋतु होती है उसमें है मकर संक्रांति हो गया। ये देश का ऐसा त्यौहार है जिसके साथ ऋतु परिवर्तन, धार्मिक मान्यता एवं फसल की कटाई का आनंद सब एक साथ जुड़े करते हैं। जैसे कि मकर संक्रांति का डेट जो फिक्स होता है चौदह फरवरी को, और सॉरी चौदह जनवरी को, ठीक है। तो ये त्यौहार है मकर वसंत ऋतु का जो पहला त्यौहार यही है, ठीक है। उसके बाद पंजाब, हरियाणा एवं हिमाचल प्रदेश में लोहड़ी के नाम से जाना जाता है, यानी मकर संक्रांति का अलग तरह के अलग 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 क्षेत्रों में अलग अलग तरह के नाम है, जैसे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, ये सभी जगह में लोहड़ी के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। ये जो है ना आठ दिन पूर्व से ही लोग घर घर जाकर लोकगीत गाते हैं। मकर संक्रांति जैसे चौदह जनवरी आने ही आने को ही है, तो ये इसमें ही पतंग उड़ाया जाता है, ठीक है। लोहड़ी जो लोहड़ी गाया जाता है, घर घरों में जाके ये गीत गाया करते हैं। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तरीके से इसका पूजा करते हैं। जैसे इस स्टार्टिंग में बताया था ना, अगर भारत में जो भारत की संस्कृति एक नहीं है, अलग अलग तरीके से इसका संस्कृति, इसका कोई सटीक परिभाषा अभी तक नहीं दिया गया है। ओके, उसके तमिलनाडु में इस त्यौहार को तीन दिन मनाते हैं। ओके, सभी जगह अलग अलग क्षेत्रों में जैसे बताया इसको भोगी भी कहते हैं, यानी तमिलनाडु में लोग इसको भोगी कहते हैं। दूसरा दिन इसको पोंगल के रूप में मनाते हैं, ठीक है। उसके बाद जिसमें नए बर्तन में मीठे भात पकाकर सूर्य को अर्पित करते हैं। तीसरे दिन खेती के में सहायक बैलों एवं गायों का श्रृंगार करते हैं। आंध्र प्रदेश एवं उड़ीसा में इसे संक्रांति के नाम से जानते हैं, ठीक है। इस तरह से मकर संक्रांति का महत्वपूर्ण त्यौहार है वसंत पंचमी, ठीक है। उसके बाद ये सब हैं वसंत वसंत ऋतु के त्योहारों के चरम उत्कर्ष होली, होली में व्यक्त होता है। होली एक महत्व महान पर्व है, ठीक है। ये वसंत ऋतु के अंतर्गत आती है। उसके बाद देखो अपना धर्म और त्यौहार, धर्म और त्यौहार के रूप में हो गया। हमारे देश में विश्व भर में कितनी ही जातियां, धर्मों एवं संप्रदायों के लोग आए और भारत के निर्माण में अपना योगदान देते चले गए। इस धर्म ने सभी संस्कृतियों को अपने में पचाकर एकाकार कर लिया है। मतलब ये कहा जा रहा है अपना देश भारत में जो है ना बहुत सारे धर्म के लोग हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ऐसे ऐसे बहुत सारे धर्म हैं और सभी के सभी धर्म जो है अपने अपने अनुसार अपने अपने त्योहारों को मनाते हैं। और विश्व की अनेक संस्कृतियाँ के समन्वय का सबसे प्रमुख स्थल भारत ही है। सही बात है, सिंपल सी बात है, सही बात है, ठीक है। और विविधताओं के बीच एकता कायम करने की सर्वाधिक क्षमता हमारे देश में है, इसलिए कहा है, कहा गया है कि भारतीय संस्कृति महासमुद्र में के समान है, ठीक है, ये कही गई है। उसके बाद विश्व में ऐसी महान विभूतियाँ हुई है, इनके विचार एवं उपदेश सारी मानव जाति के लिए मानव रूप में उपयोगी है। ओके, ये धर्म और जाति के रूप में समझाया जा रहा है। उसके बाद ईद इस्लाम धर्म महत्वपूर्ण त्यौहार है। ईद जो है इस्लाम धर्म का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार माना जाता है, ठीक है। इसके बड़े पैमाने मनाए जाते हैं। इसका त्यौहार साल में दो बार मनाया जाता है, यानी कि पूरे साल में दो बार ईद का मनाया जाता है, ईद उल फितर और ईद उल जुहा, ठीक है, ईद उल फितर और ईद उल जुहा जो दो बार मनाए जाते हैं। तो ये बातें ईद के बारे में कही गई है। ईदगाह में कपड़े पहनने लोग जाते हैं, नमाज अदा करते हैं, सभी अपने रिलेटिव रिश्तेदारों से गले मिलते हैं, ये सब बातें इसमें कही गई है। उसके सिख संप्रदाय के संस्थापक गुरु नानक देव की जयंती की हर्षोल्लास के साथ मनाई जाती है, ठीक है। गुरु नानक देव ने धर्म के सच्चे स्वरूप का और हिंदू मुसलमानों में भाईचारे का उपदेश दिया है, ठीक है, ये बातें कही जाती है। उसके अपना राष्ट्रीय पर्व हो गया। राष्ट्रीय पर्व जैसे मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्रता दिवस, गांधी जयंती, ये सभी जो इसमें कहा गया। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारे देश विदेशी शासन से मुक्ति प्राप्त की थी, ठीक है। स्वतंत्रता दिवस को हम भारतवासी हुए बड़े उल्लास के साथ मनाते हैं। उसके बाद यही सब है, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या हुआ था इसके बारे में चर्चा की गई है, ठीक है। उसके बाद दो अक्टूबर को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती हुई है, क्लियर। उसके बाद इसी प्रकार हमारे देश चाहे धार्मिक दृष्टि के से मनाए जा रहे हैं, नव वर्ष आगामी के रूप में फसल की कटाई हो, ये सब बातें हैं इसमें, ठीक है। तो उसके बाद ये रहा आपका यूनिट फाइव में ये महत्वपूर्ण टॉपिक्स जो इम्पोर्टेंट था आपको भारत का त्यौहार और ये शब्द वाली सब जो है ये थोड़ा सा एक बार एक झलक देख लेनी, ऐसा नहीं कि इसको इग्नोर करना है, कुछ भी पूछा जा सकता है, ओके। बट इसमें कम चांस ही है, बट फिर भी आपको इसको देख लेना है, ओके। तो ये रहा आज का सेशन में यूनिट फाइव को हम लोग देख चुके हैं, ओके। और यूनिट फाइव जल्द कंप्लीट हो गई यहाँ तक की, और बहुत ही जल्द यूनिट सिक्स भी आ जाएगी। और हमारे साथ जुड़े रहिए, और चैनल में अगर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें। वीडियो पसंद है तो लाइक करें और एक्सप्लेनेशन कैसा रहा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू।